हे गाइस, नमस्कार, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि kamar Mein Dard क्यों होता है, इसके क्या रीज़न होते हैं, कमर में दर्द से छुटकारा पाने के लिए गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए और किन बातों का ध्यान रखना है। तो आज का ये जो वीडियो है ना, वो इसी टॉपिक पे है और मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि कमर दर्द से क्या एक महिला पता कर सकती है जो होने वाला बच्चा है वो लड़का होगा या फिर लड़की होगी। इस बारे में भी चर्चा होगी क्योंकि बहुत सारी गर्भवती महिलाओं के मन में इस टॉपिक को लेकर डाउट है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको वीडियो को एंड तक वॉच करना है, ठीक है, ताकि आपको सही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल जाए। तो चलिए आज की वीडियो कर लेते हैं शुरू। बस उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है, इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा दोस्तों, आपके एक लाइक से हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है, ठीक है। और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए हमसे ज़रूर जुड़े रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे कि आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले
पहले हम बात करते हैं कि pregnancy mein kamar dard क्यों होने लगता है महिलाओं को। प्रेगनेंसी में कमर और पीठ दर्द एक आम शिकायत है। प्रेगनेंसी के दौरान जब आपका वजन बढ़ता है तो इसका असर रीढ़ की हड्डी पर होता है, जिससे आपको कमर के निचले हिस्से में दर्द महसूस होता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में रिलैक्सिन हार्मोन्स बनता है जो जोड़ों को ढीला करता है, जिससे कमर की जो दर्द की समस्या होती है वो बढ़ जाती है, यानी कि बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है। कमर में दर्द की समस्या जो होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है। दूसरा रीज़न ये भी हो सकता है, जब आप पीठ के बल ज़्यादा लेटती हैं, मान लीजिए प्रेगनेंसी का कोई भी ट्राइमेस्टर चल रहा हो, खास करके सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में ये चीज़ ज़्यादा होती है। जब दूसरी और तीसरी तिमाही में एक महिला पीठ के बल ज़्यादा लेटती है, यानी कि सीधा सीधा आप लेटती हैं, पीठ के बल ज़्यादा देर तक लेटी रहती हैं, तो इससे भी आपके कमर में दर्द की समस्या हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट रीज़न ये भी हो सकता है, अगर आप लगातार कंटिन्यू, मान लीजिए आप खाना बना रही हैं किचन में और ज़्यादा देर तक खड़ी रहेंगी प्रेगनेंसी के टाइम पर, वैसे भी आपका वज़न बढ़ता है, प्रेगनेंसी जैसे जैसे आगे बढ़ेगी तो आपका वज़न भी बढ़ता है। अगर प्रेगनेंसी के टाइम पर ज़्यादा देर तक एक गर्भवती महिला खड़ी रहती है तो इससे भी काफ़ी कमर में दर्द की जो समस्या होती है वो देखने को मिलती है। वहीं दोस्तों, अगर आप प्रेगनेंसी के टाइम पर बहुत जल्दी जल्दी झुक के काम करती हैं तो इससे भी आपके कमर में दर्द की समस्या हो सकती है। तो ये गलती आपको नहीं दोहरानी है, आपको झुक के काम नहीं करना है। झुक के काम करने से आपके बच्चे के गले में गर्भनाल फंसने के काफ़ी चांसेस रहते हैं, तो ये गलती आप तो करना ही नहीं है आपको, ठीक है। साथ ही आपको पीठ के बल नहीं लेटना है, पीठ के बल भूल जाइए लेटना, आपको लेफ्ट पोजीशन में लेटना है। लेफ्ट पोजीशन में लेटने से बच्चे को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है और आपको भी बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगा। तो आपको लेफ्ट पोजीशन में ही ज़्यादा लेटना है प्रेगनेंसी के टाइम पर, ठीक है। और ज़्यादा देर तक खड़े होकर भी आपको काम नहीं करना है। दिन में आप दो घंटे निकालिए, आराम कीजिए, इससे बहुत ही अच्छा होगा, बेबी के लिए भी अच्छा है और आपके लिए भी अच्छा है, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखें। और हाँ, अगर आपको कमर में दर्द की ज़्यादा समस्या हो रही है, बिल्कुल भी बंद नहीं हो रही है, तो ऐसे में आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, ठीक है।
अब मैं आपको ये बताती हूँ कि क्या कमर में दर्द से पता लगा सकती है एक महिला कि होने वाला जो बच्चा है वो लड़का होगा या लड़की होगी। देखिए, मैंने आपको पहले ही सारे रीज़न बता दिए हैं कि ऐसा क्यों होता है और मैं रीज़न इसीलिए बताती हूँ दोस्तों जिससे कि दोस्तों आपके डाउट क्लियर हो जाएं। देखिए, कमर में दर्द होने के रीज़न तो काफ़ी होती हैं, लेकिन दोस्तों कमर में जो दर्द की समस्या होती है वो जब डिलीवरी होने वाली होती है, जैसे कि मान लीजिए डिलीवरी में 10-15 दिन रह गए या फिर कुछ घंटे रह गए, तो भी कंटिन्यू कमर में दर्द की जो समस्या होती है वो देखने को मिलती है। इसका मतलब ये नहीं होता है कि अगर आपके कमर में दर्द की समस्या ज़्यादा हो रही है तो आपको लड़का ही होगा या फिर लड़की होगी, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता है। ठीक है, मैंने आपको रीज़न भी बताए हैं। अगर नौवां महीना आपको लग गया है, जैसे कि मान लीजिए आपका नौवां महीना स्टार्ट हो गया है, तो आपकी डिलीवरी तो कभी भी किसी वक्त हो सकती है, इसका कोई क्लियर टाइम तो होता नहीं है। अगर नौवें महीने में आपका कंटिन्यू कमर में दर्द लगातार हो रहा है तो समझ लीजिए आपकी डिलीवरी होने वाली है, तो ये संकेत मिलता है। ठीक है, होप करते हैं आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। अगर हमारी इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी मदद मिलती है, हेल्प मिलती है, अगर आपके डाउट क्लियर हुए हैं तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मैं आपको बता दे रही हूँ, कोई भी लक्षण लड़का लड़की होने का हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है, क्योंकि इनका कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं होता है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Take care and bye bye.